बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल करम से मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए एक मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम है seekh Kabab, जो घर पे हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी नहीं, seekh Kabab घर पे बनते हैं वो चिपकते नहीं हैं, टूट जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल भी टूटे नहीं हैं। तो चले चलते हैं अपनी रेसिपी जहाँ बिस्मिल्लाह। यहाँ पर मैंने एक किलो लिया था कीमा, बीफ का कीमा था, वो हमने इसमें ले लिया था। उसको हाथों की मदद से मैं प्रेस करके देखिए इसमें पानी मौजूद होता है। तो यहाँ पे मैं कोई भी शिफॉन का बारीक से कपड़ा ले रही हूँ, आपने भी शिफॉन का एक बारीक से कपड़ा लेना है, उसमें पोटली बना के यहाँ से आपने प्रेस करना। देखिए यहाँ पे देखिए प्रेस कर रही हूँ तो देखिए पानी निकल रहा है। इसी तरह से हम सारे कीमे का पानी निकाल लेंगे और लहसुन, प्याज और अदरक और हरी मिर्ची वो भी हम चॉप करें, उसका भी इसी तरह से आपने पानी निकाल के फिर उसमें ऐड करना है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर मैं बेसन ले रही हूँ चार चम्मच, उसको हम भून लेंगे अच्छी तरह से। दो से तीन मिनट आपने बेसन को भूनना है। भुना हुआ बेसन आपने इसमें शामिल करना है। अगर आप बेसन को भुनेंगे नहीं तो वो एक ना स्मेल सी आ जाती है कबाब में, इसलिए वो स्मेल नहीं आनी चाहिए, इसलिए आपने इसको भून लेना है। उसके बाद हम इसमें शामिल कर लेंगे आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा, आधा चम्मच के बराबर हम इसमें नमक शामिल कर लेंगे। अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप इसमें कम ज़्यादा नमक कर लीजिएगा। आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर शामिल कर लेंगे। एक बड़ा चम्मच हम खाने का वो इसमें सूखा धनिया शामिल कर लेंगे। आधा चम्मच हम इसमें काली मिर्च शामिल करेंगे और एक चम्मच हम इसमें सुरख मिर्च शामिल कर लेंगे, जिसे हम दादर कहते हैं, वो वाली मिर्च हम इसमें शामिल करेंगे। और एक चम्मच यहाँ पे मैं घी ले रही हूँ, वो आपने इसमें शामिल करना है। यहाँ पे मैंने देसी घी शामिल किया था, लेकिन ऑप्शन है अगर आप चाहें दूसरा घी ऑयल नहीं आपने शामिल करना, लेकिन इसमें घी ही शामिल करना है। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप दूसरा भी शामिल कर सकते हैं। इसलिए आपने अच्छा से मिक्स करने के बाद कोई भी एक सीख लीजिए। यहाँ पर मैं मेरे पास एक पतली सी सीख थी, उसके ऊपर मैं इस तरह से लगाती जाऊँगी और देख सकते हैं टूट रहे बिल्कुल भी नहीं है, चिपक रहे हैं आपस में ये कबाब। तो इसी तरह से आपने सारे कबाब बना के तैयार कर लेने हैं। बहुत ही आसानी से रेसिपी बन सकती है, बहुत ही मज़े की बनती है। कोई ज़रूरत नहीं कि आपको कोयले की ज़रूरत है कि आपने कोयले पे ही इनको कबाब को बनाना, आप इसको तवे पे हम इसको बनाएंगे। तो यहाँ पे आपने हल्के हल्के हाथों से इस पर इस तरह से फिंगर के निशान लगाइए। देखिए माशाल्लाह से हमारे कबाब बन के तैयार है। इस तरह से मैं सारे कबाब बना लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सारे कबाब बना लिए थे। इसको पाँच मिनट मैंने फ्रीज़र में रखा था। उसके बाद हम इसको करेंगे फ्राई फ्राई पैन लेंगे, उसमें मैं तीन से चार चम्मच आयल डालूँगी, कुकिंग ऑयल। वो जब थोड़ा सा प्रीहीट हो जाएगा उसके बाद हम इसमें कबाब शामिल करेंगे। तो यहाँ पे मैंने चेक किया ये प्रीहीट हो चुका था, तो अब हम एक एक कबाब इसमें रखना शुरू कर देंगे। माशाल्लाह से देख सकते हैं हमारे कबाब बिल्कुल भी टूट नहीं रहे। तो आपने इसी तरह से रेसिपी को फॉलो कीजिएगा तो आपका भी जो है seekh Kabab होंगे वो बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। तो यहाँ पे मैंने सारे रख दिए थे और इसको दो मिनट के बाद यहाँ माशाल्लाह देख कितनी ज़बरदस्त की साइड चेंज करें, कितना ज़बरदस्त का कलर आ रहा है। आपने दो से तीन मिनट के बाद इसकी साइड चेंज करनी है और माशाल्लाह से ज़बरदस्त इसका कलर आ चुका है। तो इसी तरह से हम दो से तीन मिनट दूसरी ही साइड को फ्राई करेंगे। सारे अच्छी तरह से हम इसको आपको फ्राई कर लेंगे। आपने मीडियम से लो फ्लेम पे आप इस, आपने इसको पकाना है। तो माशाल्लाह से हमारे कबाब बन के तैयार हो चुके हैं। इसको थोड़ा सा और हम फ्राई करते हैं और इसको डिश आउट कर चुकी हूँ। माशाल्लाह से माशाल्लाह हमारे seekh Kabab बन के तैयार हैं, बहुत ही मज़ेदार से। आपने इस रेसिपी को लास्ट में ट्राई करना है। और जो चैनल पे फर्स्ट टाइम है रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल को प्रेस करना मत भूलिएगा और इस रेसिपी को जितना हो सके शेयर भी कीजिएगा और मुझे फीडबैक भी लाजमी दीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो आप इसको चेक भी करके देख लेते हैं कि हमारे seekh Kabab बन के कैसे तैयार हुए हैं। बहुत ही क्रिस्पी थे, मुझे खाने में इनका बहुत ज़्यादा मज़ा आया था, बहुत ही स्पाइसी भी थे। तो आपने भी इस रेसिपी को लाजमी ट्राई करना है। इसको आप केचप के साथ या दही वाली चटनी के साथ चेक कीजिएगा, बहुत ही मज़े के थे और देख सकते हैं अंदर अंदर तक ये सारे पक चुके हैं। तो अपनी दुआ में याद रखिएगा। हम फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।